Good morning my dear students, welcome back to your divinity class Student, जैसे कि मैंने आपको बताया था, हमने divinity subject पढ़ना भी start किया है तो उसका हमने first topic कर लिया था, जिसमें मैंने आपको name of 10 gurus कर वाया था आज हम करेंगे 5 kakars, सिख धरम में 5 kakars होते बच्चो सिख धरम विच 5 kakars जो की बहुत ही importance रख देने आज जैसे उना 5 kakars वारे पढ़ांगे, ओ की की होंदेने पहली photo विच ता उनों नजर आगया होवेगा की 5 kakars ठीक है केस तरहां दे होंदे हान बच्चो सिख धरम विच जदो सी अमरित शक दे हान ता सिख दे लेई इना 5 kakarा नों तारण करना बहुत ही जरूरी होंदा है ए सिख धरम दी पहचान होंदे हान अमरित शक दी ठीक है पहचान होंदे हान ते आज जैसे इना वारे पढ़ांगे इना दी बहुत ही मानता है सिख धरम विच So, name of 5 kakars First, केश केश, केश, केश तो पाव है बाल ठीक है बच्चियों तुसी नॉर्मल देखे होएगा कि सारे ही लोग अपने बालांदी कटिंग करवालें देहान लेकिन जो सिख होंदेहान वो अपने बालांदी कदी भी नहीं कट दे क्योंकि सिख तरम विच बालांदी बहुत ही महतता है तो बालांदी कटाईन नो कटन नो बलकुल ही वर्जित कितन होंदा है जो सिख्ष हों देहान वो अपने बालानों कर दी भी नहीं कट दे वो अपने बालानों अपनी अपना सनमान अते बालान दी रिस्पेक्ट कर देने ठीक है तो केश्टा मतलब होंदा है अनकट हेयर कि अपने बालानों कर दी भी नहीं कटना दूसरा का कार है कंगा ठीक है बच्चो तो अड़ी फैमिली विच अगर किसे ने अमरित शक्या होगे जहां आसपास किसे ने तो उसी उना को लो पुच सा दिया उना वाल देख सा दिया कि उना ने उना दे को लेक छोटा या कंगा हुंदा है ठीक है जो के फोटो वीच भी हम नजर आवेगा ठीक है ओवी फाइब का कार्स वीच एक का कार है इंपोर्टन्ट ठीक है सोकंगा दे स्पेलिंग हम के ए एन जी ए थर्ड कड़ा बच्चो कड़े दा भी बहुत ही मानता है सिख तरम मेंच हार एक सिख व्यक्ती चाहें उन्हें अमरित शक्या होवे चाह आपको इसे होर भी तोधा बने dei हो सकता है ठीक है सो कड़े दि बहुत ही मानता है को यहाह कड़े नूं अगरत तरम सिख नहीं है तहां भी तुससी कैन Somethingum कार है कशेरा के ए सी डाबल एच ए एच आरे कशेरा भी इंपोर्टन्स रख दा है जिना ने अम्रिच शक्या हुंदा है ठीक है फिफ्ट इस किरपान के आई आर पी ए एन किरपान भी पांज कारा विच अपना मत्वर अन्स्थान रख दी है तूसी देख्या हुएगा जिना और अम्रिच शक्या हुंदा है उन्हाने गले विच छोटा किरपान भाया हुँदा है ठीक है तो किरपान अर्थ हुदा है कि अपनी अगर तोड़ी खिलाफ कोई जूलम हुदा है तो तुसे आपनी आतम रक्षा कार सकत दियो कड़े दा वी एही मतलब हुदा है ठीक है आपने आपनो पवितर रखना कोई भी गलत कम नहीं करना कोई भी गलत सोच नहीं रखनी ठीक है केश और कंगा भी बाला दी इंपोर्टन्स वास्ते हुंता है क्योंकि सिख तरह में जो बाला नू कटम दी सक्त मना ही हुं दिया बच्चों तुसी इना फाइव का कार्स नू अपनी फियर नोट बुक को ते नोट करना है ठीक है मैंने उमीद है कि दूसी टैन सिख गुरू जे नाम भी नोट कर ले होंगे तो पहला दूसी अपने इंडेक्स विच नोट करना है बारा जून दो हैर भी ठीक है नेम और फाइव का कांस ओके थैंक्यू एधिर अधिर नोट कर दूसी गर्णी अपने ये करे